Hello everyone, welcome to the great learning point. Friends, पुरुष संतानहीनता male infertility आजकल युवाओं में बहुत ही ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्यों ज़्यादातर युवाओं में बाप बनने की क्षमता कम होती जा रही है, युवाओं में संतानहीनता का क्या कारण है, उसका क्या सोल्यूशन है। तो वीडियो पे बने रहें और वीडियो को पूरा वॉच करें और सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे पाने के लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे इसका कारण क्या है। तो पहला रीज़न है दोस्तों लाइफ स्टाइल। आजकल के युवाओं के लाइफ स्टाइल इतनी ख़राब हो गई है जिसके वजह से male infertility, पुरुष संतानहीनता का कारण उनमें बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है। उनमें प्रॉब्लम ये बहुत ज़्यादा देखी जा रही है। ये रिसेंट एनालिसिस में पता चला है कि ज़्यादातर युवाओं में पुरुष संतानहीनता की प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। तो हमारा लाइफ स्टाइल में हम क्या देख सकते हैं दोस्तों? लाइफ स्टाइल में खान पान, stress level, smoking, excessive masturbation. सबसे पहले दोस्तों बात है खान पान की हम करते हैं। खान पान में जो भी हम फास्ट फूड खाते हैं, जंक फूड खाते हैं, इसके वजह से जो स्पर्म होती है, स्पर्म की हमारी जो एबिलिटी होती है, जो ताकत होती है, वो कम होती जाती है। इसके वजह से पुरुष संतानहीनता एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। और स्मोकिंग, स्मोकिंग आपको पता ही है कितना इंजरियस है हेल्थ के लिए और स्पर्म के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है स्मोकिंग। और एक्सेस मास्टरबेशन और स्ट्रेस लेवल। स्ट्रेस लेवल पर पहले बात करते हैं दोस्तों। आजकल युवाओं में ये ज़्यादातर देखा जा रहा है कि स्ट्रेस लेवल युवाओं में बहुत ज़्यादा हाई रह रहा है। फ्यूचर को लेकर स्ट्रेस, फ्यूचर को लेकर अपनी चिंता बढ़ती जा रही है, या किसी भी प्रकार का कोई स्ट्रेस जो कि स्पर्म के लिए बहुत ही खतरनाक है। इससे हमारा Sperm count कम हो सकता है, स्पर्म का बनना कम हो सकता है। फ्रेंड्स, एक्सेसिव मास्टरबेशन, इसके बारे में मैंने आपको पिछले ही वीडियो में बता दिया था कि ये एक हेल्दी प्रोसेस है, लेकिन तभी तक जब आप इसको लिमिट में करें। लिमिट इन द सेंस दोस्तों, अगर आप इसको कंटिन्यूअस करते हैं, वीक में हर रोज़ करते हैं, दिन में दो से तीन बार करते हैं, तो ये आपके शरीर के लिए हार्मफुल होगा, प्लस ये स्पर्म के लिए भी हार्मफुल होगा। तो दोस्तों, ये जितने भी रीज़न मैंने आपको बताया, ये सारे रीज़न जो हैं वो दो चीज़ें क्रिएट करती है। एक तो हमारा लेस Sperm count, शुक्राणुओं की संख्या में कमी, और दूसरा हमारा सीमन जो निकलता है पेनिस से, उसके निकलने की वेग जो होती है उसके वेग में कमी होना। तो तो बात करते हैं लेस Sperm count के बारे में, शुक्राणुओं की संख्या में कमी के बारे में। इसको हम बोलते हैं इलिगोस्पर्मिया। दोस्तों, एक नॉर्मल व्यक्ति के एक एम एल स्पर्म में पंद्रह मिलियन, सॉरी, एक एम एल सीमन में पंद्रह मिलियन स्पर्म होते हैं। और इस संख्या में कमी होती है तो ये पुरुष संतानहीनता का बहुत बड़ा कारण होता है। और ये लेस Sperm count किसके वजह से होता है, किसके वजह से हमारे स्पर्म जो डेवलप होते हैं उनकी संख्या में कमी आती है, तो ये हमारा सारा रीजन है। ये जो भी हम लाइफ स्टाइल में अपना ख़राब करते जा रहे हैं, इसके वजह से जो स्पर्म डेवलपमेंट का जो भी प्रोसेस है वो ख़राब होती जा रही है और इसके वजह से हमारा जो Sperm count है वो कम होता जा रहा है। तो सीमन निकलने की वेग में कमी होने से क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, आइए समझते हैं। दोस्तों, मैंने पहली वीडियो में बता चुका था कि पेनिस से जब भी हमारा सीमन निकलता है तो वजाइना से होकर फेलोपियन ट्यूब में जाकर अंडाणु से मिलता है, और इस काम में इसको एक एसिडिक मीडियम से होकर गुजरना पड़ता है, जहाँ सत्तर से अस्सी परसेंट जो स्पर्म होते हैं वो डेड हो जाते हैं, केवल एक दो स्पर्म ही हमारा अंडाणु के पास जा पाता है। तो दोस्तों, अगर इसके वेग में कमी होगी तो जितने भी स्पर्म है, सारे स्पर्म यही इसी एसिडिक मीडियम में डेड हो जाएंगे, कोई भी स्पर्म हमारा अंडाणु के पास नहीं जा पाएगा, जिससे प्रेगनेंसी नहीं होगी और आप फादर नहीं बन पाएंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है और ये रीज़न भी हमारा इसी सब प्रॉब्लम की वजह से होता है। तो दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है लेस हार्मोन्स। हमारी बॉडी में कुछ हार्मोन्स होते हैं, जैसे एलएक्स हार्मोन्स हो गया, एफएसएच हार्मोन्स हो गया, ये हमारे जो स्पर्म सेल होते हैं उनके डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं। अगर ये कम हो गए हमारे शरीर में, या तो बचपन से ही कम होते हैं या आगे चल के कभी कम हो जाते हैं हमारी गलतियों की वजह से, अगर ये कम हो गए तो हमारा स्पर्म सेल जो है वो डेवलप नहीं होगा और हमें फादर बनने में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। नेक्स्ट रीजन है दोस्तों टेस्टिस का प्रॉपर डेवलपमेंट ना होना। हमारी टेस्टिस अगर छोटी बड़ी हो जाती है, इस टेस्टिस में जिसमें स्पर्म डेवलप होता है अगर उसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है या उसका प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो पाता है, तब भी हमें प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। दोस्तों आप किसी पॉल्यूशन एरिया में रहते हैं, आपको पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा फेस करने को मिलता है, पेंट और लेदर इंडस्ट्री में आप काम करते हैं, तो उससे आपको टेस्टिस में इन्फेक्शन, प्रोस्टेट में इन्फेक्शन हो सकता है, या Sperm count की Sperm count ख़राब हो सकता है, स्पर्म की एबिलिटी ख़राब हो सकती है और आपको ये प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकता है। तो ये सारे रीज़न है पुरुष संतानहीनता, male infertility का। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना चाहिए जिससे फ्यूचर में आप हेल्दी रहें, आपका स्पर्म भी हेल्दी रहे और आपको ये प्रॉब्लम फेस करने को ना मिले। तो पहला सोल्यूशन है दोस्तों बेटर लाइफ स्टाइल। अपनी लाइफ स्टाइल को बेटर करके इस प्रॉब्लम को दूर किया जा सकता है। आप अच्छे खाना खाएं, हेल्दी खाना खाएं, जिससे आपका शरीर भी हेल्दी रहेगा और आपका माइंड भी हेल्दी रहेगा और आपका स्पर्म भी हेल्दी रहेगा। स्ट्रेस लेवल को आप कम कीजिए, स्ट्रेस किसी भी बारे में सोचना कम कर दीजिए तो आपका स्पर्म हेल्दी रहेगा, Sperm count भी सही रहेगा। और जो भी एक्सेसिव मास्टरबेशन है, बहुत ज़्यादा लिमिट से ज़्यादा एडिक्टिव रूप में आप मास्टरबेशन करते हैं, उसको आप छोड़ दीजिए। दूसरा सोल्यूशन है आपका प्रॉपर एक्सरसाइज। दोस्तों इसके लिए एक एक्सरसाइज आता है जो कि आप मॉर्निंग में सुबह सुबह उठ के कर सकते हैं, जिससे आपका Sperm count काफ़ी अच्छा रहता है और हेल्दी भी रहता है। तो आप सबसे पहले तो मॉर्निंग में उठने की आदत डालिए, जिससे आपको एक हेल्दी लाइफ मिलेगी और हेल्दी Sperm count मिलेगा, जिससे आप कभी भी किसी प्रॉब्लम का सामना नहीं कर सकेंगे और आप पुरुष संतानहीनता का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आप फ्यूचर में अच्छे से आप फादर बन सकेंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी और किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें, वीडियो लाइक करें। Thank you.